असलामेकुम दोस्तो, TutorialsHunt.com की जनीफ से मैं हूँ हरून अश्रफ और आज मैं आपको इस टुटोरियल में Google Panda Penguin और Hummingbird जो Algorithms है Google के इनके बारे में आपको डेटेल में समझाऊंगा और Practicals भी करके दिखाऊंगा वह यह Google अगारे पर हम जो चेंजिस आए हैं वह भी सब आपको मैं बताऊंगा तो इसके हवाले से मैंने एक presentation बनाई है तो उसे open करते हैं और start करते हैं बिसमिल्लायरुख्मान अरहीम पहले दे देता हूं मैं short description about Google Algorithms वह यह Google ने Algorithms क्यों design किये और किसलिए design किये तो Google 93rd September 1998 में बना था और उसके बाद इनको popular तो हो गया था और इसके बाद उन्होंने हमेशा से कोशिश किया है कि यह अच्छे से अच्छे results अपने जो visitors उनको present करें अच्छा से अच्छा content जो है यहां present करें और search को faster करें और चलें अब Google Panda पर हम सबसे पहले जो algorithm है उस पर हम उससे हम start करते हैं और इसके बाद मैं आप Google Penguin का समझाओंगा और फिर Google Hummingbird और LSI जो मेन है इसका latent semantic search जो के new आया तो Google Panda से start करते हैं तो यह it was released by Google in February 2011 February 2011 में release हुआ था यह Google Panda का algorithm और उसने 80% website जो थी internet पर उन्हें effect किया क्यों effect किया लो quality content था उन में copied or duplicate content था वेब spamming की हुई थी over SEO optimization की हुई थी clocking की हुई थी keywords access इस्तमाल किया हुई थे अच्छी ranking लेने के लिए और हम मैं आपको सबसे पहरे बताता हूं कि लो quality content क्या होता है अब यह मैं आपको अपनी website का एक post दिखा देता हूं मैं आपको पिर बताऊंगा low quality content क्या होता है और high quality content क्या होता है जैसे कि आप मेरी website देखते रहे होंगी यह tutorialshunt.com तो जब भी मैं कोई video tutorial बनाता हूं जो embed करने से पहले जो video tutorial होता है उसको मैं explanation भी देता हूं आप लोगों को अगर वह explanation ना दूं सिर्फ heading डाल दूं जैसे अब यह tutorial है complete free.tk domain video tutorial दो यह फ्रंट मन लिंक है तो मैं इससे सही बोलनी पाया तो यह post है तो अगर हम यह post कर दूं एक image डाल दूं और नीचे embed कर दूं यह video जो मैंने बनाई थी complete.tk domain की तो यह आजएगा low quality content में अब मेरी website से वह direct video तो नहीं उठा कर दे सकता है वह text दे सकता है तो यह जो होगा low quality content में आ जाता है तो अभी मैं आपको यह post UI खोल के दिखाता हूं मैंने ऐसा नहीं किया हुआ अब यह देखें अब यह मैंने पोस्ट किया हुए complete.tk के free domain वीडियो टुटोरियल इन दी अब मैंने इसको पहले चोटी सी इसकी description दी है डूटी के domain की फिर इसके वीडियो टुटोरियल दी है हेडिंग नहीं है उनके बकाइदा और फिर आपको मैं दीचे दिखा देता हूं advantages और disadvantages के हैं डूटी के domain के वह भी मैंने आपको बताए हैं अगर मैं यह advantages disadvantages और आपको यह ना लिखता और सिर्फ यह जो वीडियो टुटोरियल हैं इन्हें बैड कर देता तो मेरी यह website low quality content में आ जाती और यह Google जो है उसे catch कर लेता गूगल panda sorry तो यह बाहर निकाल देता मेरी इस post को तो यह मैं basically आपको पता दना था low quality content के लिए लिखना आपने keywords भी अच्छे इस्तमाल करने अच्छी ranking करने के लिए और copy content का तो आपको पता है करें से अब यह copy content जो है आप यह copy करके अपने ब्लॉक पोस्ट में डाल जो तो वह copy content में आ जाएगा तो यह post मैंने पहले किया हूँ अब आपको इसको copy करेंगे तो यह copy content में आपकी website से आई जाएगे अगर आपने चेक करना है अगर आपने copy किया भी है हुआ है किसी का content मेंस कुछ लोग होते हैं अब यह कोई भी मेरा video जो टुटोरियल है इसे सारा copy कर ले और फिर sentences जो है तो बलकि यह sentence है so now I have hunted a free domain which is dot ik अब इसको lining जेंज कर दें से उपर डाल दे कुछ वर्डिंग में synonyms इस्तमाल कर ले तो फिर वो copy content में आ जाता है अगर आपने चेक करना है कि आपकी website का content जो है copy content मार्क हुआ है या नहीं तो इसके लिए यह post किया हुआ है how to check if your published content is mark copyright or not यह आपने tutorial ज़रूर देखना है इसमें मैंने आपको बलोगों को बताया कि आप कैसे check कर सकते हैं आप Google ने आपको content copy mark की है या नहीं इसमें copiescape.com है जो आप website को पूरा scan कर दे कि और बताया कि अगर आपने content कोई copy किया हुआ है या नहीं और इसके लावा एक smallseutools.com पे एक plagiarism चकर टूल है जिसकर आपने यह article जो आपने copy करना है फिर वहां paste कर देना है और फिर वह आपको scan करके बताएगा यह जो article लिखा है आपने यह unique है या नहीं तो इस तरह आप अपने जो blog post है वह scan जूरू कर लिए जाएगा वरना वह Google Panda से पकर जाएंगा और web spamming में आ जाती है over SEO optimization cloaking keywords accessing मतलब अब यह है किसका main keyword है जो जो अभी मैंने post किया हुआ है complete.tk domain अब मैं .tk.tk बहुत ज़्यादा डाल दूँ तो keywords access हो जाएगा 3% keyword density भी आपको याद ने रखनी चाहिए अब यह .tk का है पहले एक yarn use हो है अब यहां मैं बहुत दफ़ा यूज करता हूँ हर line में तकरीब है अगर .tk use करने लग जाओं तो फिर keyword accessing में आ जाएगा और फ चाहिद उनकी ranking अच्छी आ जाएगे लेकिन ऐसा नहीं है गूगल पांडा जो है basically low quality content copy it और duplicate content और web spamming और जो करते हैं हद से ज्यादे बैक लिंक्स बनाना सौफ़वेर से बैक लिंक्स बनाना तो उन लोगों को यह Google ने एक design किया था और इसे इसने फिर February 2011 में release किया और 80% वेबसाइट्स जो थी वो इससे harm हो गई हो और मेरे भी कुछ ब्लोग से उनमें मैंने copy किया हुआ था Wikipedia से करके उसके आगे पीछे करके कर दिया था तो मेरे पास 1000 विजिटर से तकरिवन 2011 में तो जब के Google Panda की update हाई तो उसने सारा तबाह कर दी मैं भी उसमें मेरी website को भी ब पाचा बैठे होते हैं तो पिर जब जब जबाल आ जाता है बिल्कुर वही वाला काम हुआ तो सारी पूरी website जो थी मेरी तबाह हो गई तो फिर उसके बाद मैंने blogging चोड़ दी थी और अब मैं दोबारा blogging में आया हूं exams के बाद तो यह मैंने website बनाई यह tutorial से और अब मैं नहीं चाहिए क्योंके Google अबने algorithms डिजाइन कर ली हैं तो आपने अब रहा चोकना रहना है तो अब Google Penguin के बात करते हैं तो इस पर आ जाते हैं तो इट वाज रिलेज्ट इन April 2012 तो अब मैंने 2012 में भी blogging छोड़ दी तो 2013 यह 22 साल जो थे मैंने पढ़ाई पर लगाए इसमें स साइड इंटरनेट पे फिर क्योंकि यह उन्हें एफेक्ट किया क्योंकि जब Google Panda के हुआ तो कि एटी पिरसंट ने लोगों को सीधा कर दिया था तो फिर लोग सही इंसानों की तरह काम करने लग गए थे तो फिर इसने जो बेसिकली किया तो keyword stuffing को कि आप keyword stuffing के भी आपको मैं एक्जेंपल दे देता हूं मिलके keyword stuffing क्या होता है अब मैं लिखता हूँ एक टॉप SEO टिप्स कि फॉर ब्लॉकर्स कि 2014 यह मैंने एक पोस्ट है ब्लॉग का ठीक है अगर मैं इसे हटा के रुख दूँ SEO टिप्स टॉप SEO टिप्स ब्लॉगर SEO टिप्स ऐसा टाइटल आपने कभी भी नहीं देना यह हो जाएगी फिर आपकी keyword stuffing कि तीन दफ़ा दे को SEO को कितनी दफ़ा मैंने इस्तमाल कर लिया है वो 3% वाली बाद जो मैंने आपको keyword density वाली बताई थी उसे आपने रियाद रखेना है तो फिर यह Google पंग्विन आपको हर्ट नहीं करेंगा तो इसके बद keyword stuffing का आपको मैंने समझा दिया है और इसकी related वेक टूल है smallseutools.com आप यूज की जिएगा बहुत फाइदमें टोल्स हैं वहां keyword density भी बता देता है वो इसके बाद आ जाते हैं spammy links paid और irrelevant कुछ लोग कहते हैं आप 10 डॉलर हमें दे हम आपको तक्रीबन 10,000 backlinks बना देंगे 529 PR के 10-15 backlinks बना देंगे कुछ लोग देंगे वह software इंस्तमाल करते हैं त तो एक और आप बात भी आपको बता दूँ के सारा जो काम किया करें वो manually किया करें को कोई किसी बी चीज के लिए software इस्तमाल ना किया करेंगे करेंगे तो फाइदे से ज़्याद आपको नुक्सान होगा तो spammy links वो होते हैं paid वाले और irrelevant अब मैंने एक इसको link बना देता हूँ Google hummingbird को इसको मैं link बना के से redirect कर दूँ मैं कौन सी website करूँ कोई भी हो गई Wikipedia पर कर देता हूँ Wikipedia के title page पर कर देता हूँ तो hummingbird पर wikipedia के title page पर तो कोई नहीं ऐसे है तो यह irrelevant link होगे और बहुत सारी redirects होगे अब मैं एक page खोलता हूँ कोई भी ठीक है ना आप यह top 5 cheapest domain name रिजिस्टर आज कहलते हैं ठीक है ना यह खोलते हैं तो पहले post खोलता है फिर को यूर website पर redirect होता है आटमेटिकल रिडारेक्शन को लोग ने एड़ किया हुए थे उनको ही इसने पकड़ा है जिस्टर को वह annoy करते थे पेड और रिडिलामेंट और clocking और density में हद से ज्याद keywords माला करना घ्री परसंट आपने से ज्याद़ एक keyword को नहीं इस्तमाल करना तीक्यादा हमें इस आपने में अर्टिकल में इस इस्ते ważne नहीं किया तो एक आप यह टिप्स फाल सब्क्रेंगे तो Google पैंगूइन Google Panda वहारा आपको नहीं डामेज करेगा इसने जो किया था 80% किया था तो इसने जो किया है Google Penguin ने तो यह 20% था means Google Panda से यह बहुत कम था और एक और अपडेट भी आई है पिसले दिनों Google Panda 4.0 Google Panda 4.0 उस लोगों उस वो अपडेट आई है उससे कुछ लोगों की ट्रैफिक इंक्रीज हुई है और कुछ लोगों की ट्रैफिक डिक्रीज हो गई है तो मेरी तो इंक्रीज होगी है 30% जा क्रीबन तो उससे मुझे खुशी हुई तो कुछ लोग कह रहे हैं कि वो और आउस्टी आप्टिमाइजेशन जिन्हों ने की हुई है उनको ला रहा है और कुछ लोगों ने अपने अपनी पेशन गोई हैं की हुई है तो मैं आपको बेसिकली बता दो यह तीन जो मोटी मोटी बाते हैं यह आपको मैं बता रहा हुँ यही बेसिकली देखी जाती है इनको आपने ख्याल में रखना है तो आप नहीं पकड़े जाएंगे तो गूगल पांड़ा 4.0 की मैं बात कर रहा था तो उस ने उन लोगों को पकड़ा है इनका लोग क्वालिटी कॉंटेंट था ना मींस अगर आप मैं को डॉटी का डॉमेन का यह है तो इसको मैं सिर्फ वीडियो मेड़ करके पोस्ट कर देता थो यह मुझे पकड़ लेता लेकिन अब मैं ने देखा पूरा यह इसके उपर डिसे डवांटेजिस और भी पूरा 500 वर्ड का आर्टिकल लिख डाला है ताके वह पकड़ ना सके इसे लगए यूनीक कॉंटेंट है क्वालिटी कॉंटेंट में आपकी यह शामिल हो चुका है तो यह अगली वीडियो में मैं आता हूं तो गूगल पांडवा पैंगूइन की बात हमने कर ली अगर आपको इन